हेलो दोस्तों, आप लोगों को मेरे चैनल गुलाबी STUDY CLASSES में स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग Biology के महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे जो परीक्षा में बार-बार पूछे जा चुके हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आपका प्रश्न है, श्वसन मूल मिलती है। श्वसन मूल मिलती है जूसिया में, मक्का में, पान में या फिर इनमें से कोई नहीं। तो श्वसन मूल मिलती है, तो इन चारों ऑप्शन में से सही आंसर क्या होगा बताओ। इसका राइट उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, जूसिया में। जूसिया में श्वसन मूल मिलती है। ठीक है, आपका अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा एक जड़ नहीं है? शकरकंद, मूली, आलू, गाजर। तो बताओ दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा एक जड़ नहीं है? इसका right answer option number C, आलू। आलू एक जड़ नहीं है। आपका अगला प्रश्न है, अवस्तंभ मूल पाई जाती है। अवस्तंभ मूल पाई जाती है गन्ने में, चने में, चावल में या फिर मूंगफली में। तो बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका right answer option number A, गन्ने में। गन्ने में इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, जड़ें विकसित होती है तने से, पत्ती से, प्रांकुर से या फिर मूलांकुर से। जड़ें विकसित होती है तो किससे विकसित होती है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, मूलांकुर से। मूलांकुर इसका राइट आंसर होगा। आपका अगला प्रश्न है, गाजर है एक पुष्प, तना, जड़ या फिर इनमें से कोई नहीं। तो बताओ दोस्तों, गाजर क्या है? गाजर क्या है? पुष्प है, तना है या फिर जड़ है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जड़। गाजर एक जड़ है। ठीक है, आपका अगला प्रश्न है, बरगद के पेड़ के तने से लटकने वाली मोटी जड़ें कहलाती है वास, वायवीय मूल, आरोही मूल, स्तंभ मूल या फिर वलयाकार मूल। क्या कहलाती है दोस्तों बताओ? ऑप्शन नंबर सी, स्तंभ मूल। स्तंभ मूल कहलाती है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, पेड़ में निम्नलिखित में से कौन सा हमेशा रहता है? पत्ती, जड़, कलिका, टहनियाँ। तो पेड़ में निम्नलिखित में से कौन सा हमेशा रहती है? बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका right answer option number B, जड़ जो होता है पेड़ में हमेशा रहती है। ठीक है, आपका अगला प्रश्न है, आलू का खाने योग्य भाग होता है। आलू का खाने योग्य भाग होता है तो क्या होता है? जड़, फल, तना या फिर कलिका। बताओ इसका राइट आंसर।
तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, तना। तना, ठीक है, इसका राइट आंसर होगा। आपका अगला प्रश्न है, नागफनी में प्रकाश संश्लेषी कार्य होता है पर्णकाय स्तंभ द्वारा, शल्कन द्वारा, धनकंद द्वारा, इनमें से कोई नहीं। तो बताओ दोस्तों, इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट उत्तर ऑप्शन नंबर ए, पर्णकाय स्तंभ द्वारा, ठीक है। आपका अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में कौन एक तना है? तो तना कौन है? गाजर है, मूली है, आलू है या फिर ये सभी? बताओ तना कौन है दोस्तों, बताओ। तो इसका राइट उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, आलू एक तना है, ठीक है। आपका अगला प्रश्न है, आलू भूमिगत रूपांतरित तना होता है जिसे कहा जाता है, क्या कहा जाता है? शल्कंद, शकरकंद, धनकंद या फिर कंद। तो बताओ दोस्तों, इसका राइट उत्तर क्या होगा? इसका राइट उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, कंद। कंद इसका राइट उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, हल्दी के पौधों का खाने योग्य हिस्सा कौन सा है? फल, प्रकंद, कंद या फिर जड़। हल्दी के पौधों का खाने योग्य हिस्सा कौन सा है? बताओ। फल है, प्रकंद है, कंद है या फिर जड़ है? तो इसका राइट उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी, प्रकंद, ठीक है, प्रकंद इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, अदरक क्या है? अदरक क्या है? राइजोम, बल्ब, जड़ या फिर इनमें से कोई नहीं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, अदरक क्या है? तो इसका राइट उत्तर होगा राइजोम। राइजोम, ठीक है, अदरक राइजोम है। अगला प्रश्न है, प्याज किसका परिवर्तित रूप है? प्याज किसका परिवर्तित रूप है? जड़, पुष्प, तना, फल। बताओ, प्याज किसका परिवर्तित रूप है? जड़ का है, पुष्प का है, तना का है या फिर फल का है? तो इसका राइट उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, तना। प्याज जो होता है वो तने का परिवर्तित रूप होता है, ठीक है दोस्तों। आपका अगला प्रश्न है, वे पौधे जिनमें कभी पुष्प नहीं बनते क्या कहलाते हैं? क्रिप्टोगेम्स, एंजियोस्पर्म, जिम्नोस्पर्म, इनमें से कोई नहीं। तो वे पौधे जिनमें कभी पुष्प नहीं बनते वे क्या कहलाते हैं? इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए, क्रिप्टोगेम्स। याद रखना दोस्तों, क्रिप्टोगेम्स। आपका अगला प्रश्न है, संसार का सबसे बड़ा पुष्प किसके द्वारा उत्पन्न होता है? लोथेरन्स द्वारा, रेक्स रैफ्लेक्सिया द्वारा, ड्रोसेरा द्वारा या इनमें से कोई नहीं।
इसका राइट उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी, रैफ्लेसिया द्वारा। ठीक है, आपका अगला प्रश्न है, संसार का सबसे छोटा पुष्प कौन सा है? वुल्फिया, कमल, गुलाब, रैफ्लेसिया। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा संसार का सबसे छोटा पुष्प कौन है? तो राइट उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए, वुल्फिया। याद रखना दोस्तों, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, जीवन चक्र की दृष्टि से पौधे का सबसे महत्वपूर्ण अंग कौन सा है? तो तना है, जड़ है, पुष्प है या फिर पत्ती है। तो इसका right answer option number C, पुष्प। पुष्प इसका राइट उत्तर होगा। आपका अगला प्रश्न है, कौन एक जीवित जीवाश्म कहलाता है? जिंकगो, सैक्स, पाइनस या फिर इनमें से कोई नहीं। कौन एक जीवित जीवाश्म कहलाता है? तो इसका राइट उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, जिंकगो। जिंकगो जो होता है एक जीवित जीवाश्म कहलाता है। ठीक है, आपका लास्ट प्रश्न है, दमा एवं खांसी के रोगों में काम आने वाली औषधि इफेड्रिन किसके, किससे प्राप्त की जाती है? तो बताओ किससे प्राप्त की जाती है? इम्पोर्टेंट प्रश्न है। Option number D, ephedra. Ephedra इस क्वेश्चन का राइट उत्तर होगा दोस्तों। तो यह वीडियो कैसा लगा दोस्तों आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलना। धन्यवाद दोस्तों।